Hello and welcome to World Affairs, मैं हूं Prashant Dhawan. नाउ हाल ही में आपने ऐसे आर्टिकल्स काफ़ी जगह पढ़े होंगे कि फ्रांस को मिलेगा दुनिया का सबसे ताकतवर मैग्नेट। यहाँ पे आप देखोगे France to get world's most powerful magnet that can lift an aircraft carrier. जी हाँ, इमेजिन करो एक एयरक्राफ्ट कैरियर को एक मैग्नेट अपनी पावर से उठा रहा है समुद्र से, करीब दो तीन फीट ऊपर उठा रहा है। इस स्ट्रेंथ का मैग्नेट आज के समय यूएसए सेंड कर रहा है फ्रांस को, और इसमें भारत का भी कंट्रीब्यूशन है, चाइना का भी कंट्रीब्यूशन है, कई और देशों का कंट्रीब्यूशन है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि जो वर्ल्ड्स मोस्ट पावरफुल मैग्नेट है इसका क्या रोल है और किस तरीके से भविष्य में इसे हम यूज कर सकते हैं पूरी मानवता की भलाई के लिए। So a lot to know, a lot to discuss as always, but before we begin एक प्रश्न यहाँ पे मैं आपसे पूछूंगा। आपको सिंपली यहाँ पर यह बताना है कि भारत और फ्रांस की जो एयरफोर्स एक्सरसाइज होती है इसका नाम क्या है? शक्ति, वरुण, गरुड़ा या फिर डेजर्ट ईगल? कमेंट सेक्शन में करो आंसर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। ना अब जो ये पूरा टॉपिक है बहुत ही सिंप्लीफाई करके आपको बताता हूं ताकि आपको प्रॉपर कंसेप्चुअल क्लैरिटी यहाँ पे डेवलप हो पाए। अब यहाँ पे आप देखोगे ये है सोलर सिस्टम, यहाँ पर है प्लैनेट अर्थ, मैं जूम इन कर रहा हूँ टुवर्ड्स अर्थ, और यहाँ पर आप देख पाओगे बिल्कुल सामने यहाँ पे है सन। नाउ सन किस तरीके से एनर्जी क्रिएट करता है? फ्यूजन से। धरती पे आज के समय हम बहुत सी एनर्जी कैसे क्रिएट कर रहे हैं? फिजन से। सो, यहाँ पे आप देख पाओगे सूर्य जो अपनी एनर्जी क्रिएट करता है ये है nuclear fusion से। क्या सूर्य को यूरेनियम की आवश्यकता है? इसका आंसर है नहीं, मगर जो हम लोग न्यूक्लियर रिएक्टर यूज करते हैं उसमें चाहिए होता है हमको रिफाइंड यूरेनियम। बहुत ही मुश्किल प्रोसेस होता है, इससे न्यूक्लियर वेस्ट भी प्रोड्यूस होता है, डेंजरस प्रोसेस भी है। कल को अगर यहाँ पर लीकेज हो गई तो चेरनोबिल जैसा डिजास्टर भी हो सकता है। वेयर एज nuclear fusion में पहली बात तो यूरेनियम की आवश्यकता नहीं है। आप सोच कर देखिए भविष्य में ऐसे न्यूक्लियर पावर प्लांट जहां पर यूरेनियम की आवश्यकता ना हो, आपको बस यहाँ पे एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करना होगा जहां पर दो पार्टिकल्स लगातार आपस में टकराते रहे, एनर्जी क्रिएट होती रहे, और उसके बाद कुछ आपके सामने आएगा हीलियम, कुछ न्यूट्रॉन्स यहाँ पे क्रिएट होंगे और बहुत सारी एनर्जी आपको मिल जाएगी। तो ये इस वक्त ह्यूमन बींग्स करने की कोशिश कर रहे हैं जो सूर्य पिछले बिलियंस एंड बिलियंस ऑफ साल से कर रहा है नेचुरली। हम ह्यूमन बींग्स कॉपी करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम भी धरती पर क्यों ना ऐसा न्यूक्लियर पावर प्लांट बना पाएं। ना ऑब्वियसली बात है ये ड्रीम बहुत बड़ा है और इसमें काफ़ी मेहनत भी लगेगी। तो इसके लिए बनाया गया I T E R. I T E R की फुल फॉर्म है इंटरनेशनल थर्मोन्यूक्लियर एक्सपेरिमेंटल रिएक्टर। हालांकि ये पहले इसकी फुल फॉर्म थी, आज के समय इसका नाम बदल के कंप्लीटली I T E R ही कर दिया है, मतलब इतर ही कर दिया है, क्योंकि लैटिन में इसका मतलब होता है रास्ता, the path. तो I T E R जो प्रोजेक्ट है इसमें आज के समय ये सब देश आपको मिलेंगे। European Union as a whole यहाँ पर है, इसमें फ्रांस, जर्मनी और बेल्जियम, वेरियस और कंट्रीज यहाँ पे पार्टिसिपेट करती हैं। उसके अलावा यहाँ पर यूएसए है, Bharat, Japan, Russia, South Korea और चाइना।
ये सारे देश मिलकर अपने साइंटिस्ट, अपने रिसर्चर्स, पैसा, फंड्स, ये सब कंट्रीब्यूट कर रहे हैं और ये सारी जो रिसर्च है ये आज के समय हो रही है फ्रांस में। और 2007 से लगातार जो ये सारी कंट्रीज़ है अपनी तरफ से योगदान दे रही हैं। किसी कंट्री ने यहाँ पे कोई इक्विपमेंट दिया है, कोई कंट्री यहाँ पे दुनिया का सबसे पावरफुल मैग्नेट दे रही है, आ, कोई कंट्री यहाँ पे अपने साइंटिस्ट भेज रही है। तो इस तरीके से धीरे धीरे ITER का जो प्रोजेक्ट है इसको हम डेवलप कर रहे हैं और कोशिश ये है कि जो nuclear fusion का रिएक्टर है हम 2025 तक बना देंगे और 2030 तक हो सकता है कि कुछ प्रॉपर साइंटिफिक हमारे पास रिजल्ट निकल के आए जिससे हम फ्यूजन न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को प्रॉपरली समझ पाएँ। और हाँ, बाय the way, ये सब जो देश हैं ये हैं मेन मेंबर्स, इनके अलावा कुछ और सेकेंडरी मेंबर्स भी हैं यहाँ पे, for example Australia, Canada, Kazakhstan, Thailand और यूनाइटेड किंगडम। अच्छा, यहाँ पे आप पूछोगे कि भारत ने अब तक ITER project में कितना कंट्रीब्यूशन दिया है। देखो, हमारा कंट्रीब्यूशन है अराउंड बीस हज़ार करोड़ रुपए। ये बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, मतलब कि टेन परसेंट जो कॉस्ट है भारत ने यहाँ पे उठाई है। और फ़ायदा यहाँ पर ये होगा कि जब ITER की टेक्नोलॉजी प्रॉपर्ली डेवलप हो जाएगी आज से दस बारह साल बाद, तो हंड्रेड परसेंट इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी यहाँ पे मिलेगी भारत को। हम यहाँ पे फ्यूजन टेक्नोलॉजी के रिएक्टर सीधा अपने देश में बना पाएंगे। Now ITER का जो ये प्रोजेक्ट है ये बन कहाँ पे रहा है? ये बन रहा है फ्रांस में। यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। बाय the way, Google ने जो इनकी ऊपर की इमेजेस हैं ये कम्प्लीटली ब्लॉक कर रखी है, पता नहीं क्यों, शायद सीक्रेसी यहाँ पे मेंटेन कर रहे हैं, मगर यहाँ पे आप देख पाएंगे। ये मैं जूम इन कर रहा हूँ टुवर्ड्स फ्रांस और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये यहाँ पे है सेंट पॉल लेस दुरेंस और यहाँ पे मेनली ये ITER है और ये एरिया कम्प्लीटली आप देखोगे it is pixelated. बाकी और जो जगहें हैं यहाँ पे घर वगैरह प्रॉपरली आप देख सकते हैं और सब कुछ क्लियरली विजिबल है, मगर एक बहुत बड़ा पोर्शन जो है ITER का यहाँ पे ये इन्होंने बिल्कुल ही ब्लॉक कर रखा है। ना यहाँ पे आप देख पाओगे ये ITER की वेबसाइट है और यहाँ पे मैं अगर क्लिक करूँ तो यहाँ पे आप देख पाओगे ये वीडियो है ITER की और ये पूरा प्रोजेक्ट है, it is still under construction. अभी इस पर काफ़ी काम होना बाकी है, बिलियंस ऑफ डॉलर्स यहाँ पे खर्चे जाएंगे ओवरऑल। चाइना का यहाँ पे इन्वेस्टमेंट है, इंडिया की इन्वेस्टमेंट है। और जब ये रिएक्टर जो है इसका ये कंप्लीट हो जाएगा तो ये आपको दिखेगा ऐसा। हमारा यहाँ पे ऑब्जेक्टिव ये होगा कि 50 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करके 500 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाए। अब यहाँ पे आप कहोगे इसका क्या मतलब है? देखो, जो फिजन न्यूक्लियर पावर प्लांट है जहाँ पर आप यूज़ करते हो यूरेनियम, वहाँ पे आपको एनर्जी का इनपुट इतना चाहिए नहीं होता, वहाँ पे सारा काम जो है यूरेनियम से आप निकालोगे, रिएक्टर खुद इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करेगा। मगर इस केस में यहाँ पर क्या है कि आपको पहले एनर्जी इन्वेस्ट करनी होगी, उसके बाद एनर्जी को आप डबल, ट्रिपल या फिर दस गुना, बीस गुना कर सकते हो डिपेंडिंग ऑन your technology. क्योंकि ऑब्वियस सी बात है अंदर पार्टिकल्स को आपको इतना चार्ज करना है कि आपस में बस टकराना शुरू कर दे और फ्यूजन यहाँ पे क्रिएट हो, एक मिनी सन धरती पे क्रिएट हो। प्लाज्मा को आप इतना ज़्यादा यहाँ पे आप कह सकते हैं पुश करोगे, कन्फाइन करोगे, तो उसके लिए आपको खुद कहीं ना कहीं से ऊर्जा तो यहाँ पे डालनी होगी। तो एनर्जी पहले देखो यहाँ पे इन्वेस्ट करनी होगी। ये करीब 500 मेगावाट की एनर्जी खुद खाएगा, मगर फिर ये प्रोड्यूस कर सकता है 10 से लेकर 20 गुना ज़्यादा एनर्जी। इसी तरीके से ये कमर्शियली प्रॉफिटेबल होगा। और एक बार मैं आपको ये बता दूं, हमने ये टेक्नोलॉजी सीख ली कि ये कैसे काम करता है, energy prices in the future बहुत कम हो जाएंगे और ओवरऑल पावर कंजम्पशन एक बहुत बड़ा इशू रहेगा नहीं। सो यहाँ पे आप देख पाओगे ये तोकामाक है। यहाँ पे तोकामाक वो एरिया होता है जहाँ पर प्लाज्मा को घुमाएंगे, प्लाज्मा को लगातार कन्फाइन करके घुमाएंगे ताकि यहाँ पर एक मिनी सन ये क्रिएट कर पाएं। और फिर बीच में यहाँ पे आपको दिखेगा ये है धरती का सबसे ताकतवर मैग्नेट जो है इसका दिल। ये देखो सपोर्ट करेगा तोकामाक को और प्लाज्मा की जो भी मूवमेंट है उसको भी ये सपोर्ट करेगा। और जो ये दुनिया का सबसे ताकतवर मैग्नेट है इसका नाम भी है, नाम है इसका Central solenoid. ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक पीस में बन जाएगा, यूएस आराम आराम से इसके जो पार्ट्स हैं, जो इसके कंपोनेंट्स हैं, ये एक्सपोर्ट कर रहा है आज के समय फ्रांस को, और इसके एक्सपोर्ट में ही आराम से कई महीने बीत जाएंगे, फिर इसको असेंबल किया जाएगा और फिर यहाँ पे जो हार्ट है ITER project का, इसको ये लोग कंस्ट्रक्ट करेंगे। तो जो ये मैग्नेट है ये बताया जा रहा है कि सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है इस पूरे प्रोजेक्ट का, इसलिए ये आज के समय काफ़ी हद तक न्यूज़ में है। और आप लगातार देख रहे हैं कि दुनिया का सबसे पावरफुल मैग्नेट ये भेजा जा रहा है फ्रांस में। It is only for the ITER project. और फाइनली वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि what is the name of India France air force exercise. ये थी यहाँ पे आपकी ऑप्शन और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन सी एक्सरसाइज गरुड़ा। बाकी जो यहाँ पे ऑप्शंस हैं, एक्सरसाइज शक्ति ये है इंडिया फ्रांस की आर्मी की, एक्सरसाइज वरुण ये है नेवी की, और जो डेजर्ट ईगल है ये एक मल्टीनेशनल एक्सरसाइज है जो होती है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में। और एक और यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात ये भी सुन लो कि मैंने करंट अफेयर्स की प्रैक्टिस के लिए आप सब लोगों के लिए बनाई है एक बहुत ही अच्छी टेस्ट सीरीज। आपको सिंपली क्या करना है कि कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे पिन कमेंट में यहाँ पे आपको मिलेगा world affairs 3.0 UPSC CSE, इस पे क्लिक कर लो और यहाँ पे खुलेगी absolutely free of cost UPSC test series. ये टेस्ट सीरीज मैंने बनाई है, यहाँ पे जो भी करंट अफेयर टॉपिक्स हैं ये प्रॉपरली कवर होंगे। आपको सिंपली यहाँ पे लिंक पे क्लिक करना है और फिर यहाँ पे जो आपको दिख रहा है एनरोल, इस पे क्लिक कर देना। और यहाँ पे आपसे अगर कोड मांगे तो कोड डाल सकते हैं यहाँ पे आप PD10 और आप हो जाओगे यहाँ पे एनरोल। टेस्ट के क्वेश्चंस हिंदी इंग्लिश दोनों में होंगे और प्रॉपर तरीके से सारे करंट अफेयर्स यहाँ पे आपके कवर किए जाएंगे। सो एनरोल करिए इस टेस्ट सीरीज में, इट इज़ एब्सोल्युटली फ्री और मैं इसको खुद बनाता हूँ तो क्वालिटी आप समझ लीजिए, it will be very good. और इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.